Okay guys, तो ये आज के दिन का पहला वीडियो है। अगर आपने कल के वीडियोस को नहीं देखा है और आप देखना चाहते हो तो जा कर के देख सकते हो, आपको चैनल पर मिल जाएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर लेना। सेकंड थिंग, यहाँ पे कमेंट रिक्वेस्ट का मतलब क्या होता है, अगर आपको किसी भी स्टॉक में कोई डाउट है जस्ट आप कमेंट कर सकते हो एंड हमें बता सकते हो। जैसे अगर आपको किसी भी स्टॉक का फंडामेंटल जानना है, टेक्निकल जानना है, बिजनेस जानना है, डिटेल में तीनों ही जानना है और डिटेल्ड वीडियो चाहिए, फुल वीडियो चाहिए और भी कोई यूनिक डाउट है वो आप कमेंट में हमें बता सकते हो। बस एक चीज़ मैं बोलूँगा, सिर्फ और सिर्फ स्टॉक का नाम मत कमेंट कर देना, उसके अगल बगल कुछ ज़रूर से लिखना, आपका जो डाउट है वो ज़रूर से लिखना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आज का जो कमेंट है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, IDFC First Bank and Dynamic Cables पे वीडियो बना दीजिए। तो IDFC First Bank के बारे में इस वीडियो में हम बातचीत करने वाले हैं। डायनामिक केबल्स के बारे में मैंने काफ़ी बार डिस्कस किया हुआ है, काफ़ी बार मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है। तो आपको क्या करना है, सिंपल सा यूट्यूब पे सर्च करना है Young Screener डायनामिक केबल्स। आप सर्च करोगे आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा। जो सबसे लंबा वीडियो होगा, तीन बहुत तीन शायद तीन वीडियोस मिलेंगे। जो सबसे लंबा वीडियो होगा उस वीडियो में आपको तीनों ही मिल जाएंगे, बिजनेस, फंडामेंटल्स एंड टेक्निकल्स। तो वो वीडियो जा करके देखना, I think इक्कीस मिनट के आसपास का वीडियो होगा। बाकी आपको अगर नहीं मिले जस्ट आप कमेंट में मुझे एक बार कमेंट कर देना कि यार मुझे इसका लिंक चाहिए, मुझे नहीं मिल रहा है, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। खैर आगे बढ़ते हैं। IDFC First Bank के बारे में इस वीडियो में जैसे मैंने कहा बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप इसका मार्केट कैप देख लो, 62,000 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है और ये एक लार्ज कैप कंपनी है। अब आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे अगर आप सबसे पहले इसके बिजनेस के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो एक बार इसके बिजनेस के बारे में जान लेते हैं। पहली बात तो यार आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, एक बैंक है तो अब इसका क्या ही बिजनेस होगा। जो नॉर्मली सभी बैंक्स का बिजनेस होता है वैसा ही कुछ इसका बिजनेस होगा। ओके, तो मैं वापस से आ चुका हूँ एंड यहाँ पे अब कोई भी इशू नहीं है, ठीक है, जो इशू था उसको भूल जाना। और यहाँ पे IDFC First Bank is engaged in the business of banking services. जैसे मैंने कहा यार नॉर्मल बैंक का जो बिजनेस है वही है। और यहाँ पे देख सकते हो uh, जो रेशियोज है वहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो होता है, उसके बाद ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। कासा रेशियो आप यहाँ पे देख सकते हो, नेट इंटरेस्ट मार्जिन मार्जिन आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं एक चीज़ बस यहाँ पे बताऊंगा, gross NPA and net NPA. Gross NPA जो है नॉन परफॉर्मिंग एसेट होता है मेनली। एनपीए क्या होता है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट, मतलब जो एसेट्स आपके परफॉर्म नहीं कर रहे, अगर आपका लोन डिफॉल्ट कर गया, इंटरेस्ट नहीं आ रहा, राइट ऑफ हो गया, कुछ ये सब काम हो गया, तो वो जो है एनपीए में जाता है। और यहाँ पे एनपीए जितना कम रहे उतना ही अच्छा होता है। और यहाँ पे ग्रॉस एनपीए अराउंड, ये जो है थोड़ा पहले का डेटा है, but gross NPA around three percent है, नेट एनपीए अराउंड वन परसेंट है। थोड़ा ज़्यादा है एनपीए, मतलब नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा है, बट हाँ फिर भी बहुत ज़्यादा भी नहीं है। और आगे अगर आप देखोगे तो कासा फिफ्टी परसेंट है और इसके साथ ही आप यहाँ पे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो देख सकते हो जो कि सिक्सटीन परसेंट के आसपास है। ब्रांच नेटवर्क के बारे में बात करें तो सिक्स फोर्टी वन जो है ब्रांचेस है एंड सेवन हंड्रेड नाइनटीन एटीएम्स है अक्रॉस इंडिया। ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बात करें तो देखो कंपनी जो है corporate focused low NIM business bank to retail focused high NIM bank बन रही है। यहाँ पे मैं थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहूँगा क्योंकि ये चीज़ कॉम्प्लेक्स नहीं है बट बहुत लोगों को ये पता नहीं होता है। अब यहाँ पे देखो एनआईएम मतलब क्या होता है, नेट नेट इंटरेस्ट मार्जिन। बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको बताऊंगा, बहुत लोगों को पता भी होगा, ठीक है, तो उसका इशू नहीं है, लेकिन हाँ बताना थोड़ा ज़रूरी है मेरे हिसाब से। यहाँ पे क्या होता है, एक होता है कॉर्पोरेट लोन, एक होता है रिटेल लोन। अब रिटेल लोन क्या होता है, जो नॉर्मल मेरे और आपके जैसे लोग लोन लेते हैं, लोन जो लेते हैं वो रिटेल लोन होता है। और एक होता है कॉर्पोरेट लोन। अब कॉर्पोरेट लोन क्या होता है, मतलब जो बड़ी कंपनीज लोन लेती है वो होता है कॉर्पोरेट लोन। अंतर क्या हो गया, और एनआईएम लो हाई का क्या है, मतलब मार्जिन यहाँ पे लो हाई का क्या है। अगर कॉर्पोरेट लोन होगा, अब समझो इस चीज़ को, कॉर्पोरेट लोन होगा तो मान लो कंपनी के पास, किसी कंपनी नहीं सॉरी बैंक के पास, आईडीएफसी फर्स्ट के पास दस हज़ार करोड़ है एंड दस हज़ार करोड़ उसे लोन पे देने, ठीक है। अगर आप इस दस हज़ार करोड़ को रिटेल को देने जाओगे, आप खुद सोच लो कितना ज़्यादा, कितने ज़्यादा लोग लगेंगे आपको इन दस हज़ार करोड़ के लोन को देने के लिए। अगर एक आदमी, मैं अब बहुत मैक्सिमम पकड़ता हूँ, अगर एक आदमी हज-, एक करोड़ का भी लोन लेगा ना, एक आदमी अगर एक करोड़ का लोन ले रहा है तो आपको दस हज़ार करोड़ खत्म करने के लिए दस हज़ार लोग ऐसे लगेंगे जो एक करोड़ के लोन ले रहे हो, ठीक है, तो आपका दस हज़ार करोड़ खत्म होगा। लेकिन अगर वहीं पे मैं कंपनीज की बात करूं, मतलब कॉर्पोरेट की बात करूं, ये होगा रिटेल, ठीक है। अगर मैं कॉर्पोरेट की बात कर रहा हूं तो कॉर्पोरेट में क्या होगा, एक एक, एक एक कंपनी, ठीक है, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ करोड़ के लोन ले लेगी। अगर मैं मानता हूँ एक कंपनी फाइव हंड्रेड या चलो मान लेते हैं मिनिमम मानते हैं इसमें, ठीक है, मिनिमम हंड्रेड करोड़ का लोन लेती है, हंड्रेड करोड़ का, तो फिर भी आपको सौ कंपनीज को ही बस लोन देना है, हंड्रेड कंपनीज को आपको लोन देना है और आपको जो है दस हज़ार करोड़ का लोन, आपका पैसा आपका खत्म हो जाएगा। तो आप सोचो यहाँ पे जो है दस हज़ार लोग हैं, यहाँ पे दस हज़ार लोग हैं और यहाँ पे सौ है, तो आप खुद ही समझ सकते हो कहाँ आपको लोन देना आसान है। कॉर्पोरेट में लोन देना आसान होता है, इसलिए वहाँ पे जो है मार्जिन कम होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा बहुत बल्क में पैसे लेने होते हैं और मार्जिन जो कम देगा वहीं से होंगे पैसे लिए जाएंगे कॉर्पोरेट से, तो ये भी चीज़ होती है। इसी वजह से यहाँ पे कॉर्पोरेट में आपको कम देखने मिलता है इंटरेस्ट, जबकि यहाँ पे एनआईएम जो है, जो मार्जिन है वो रिटेल में ज़्यादा होता है। लेकिन रिटेल में प्रॉब्लम क्या है, अब लोग रिटेल में क्यों नहीं जा रहे, आ, मतलब आपका क्वेश्चन हो सकता है ऐसा कि हाँ तो बैंक जो है वो रिटेल को ही लोन दे, कॉर्पोरेट को दे ही नहीं। तो आप खुद सोचो, मैंने तो दस हज़ार करोड़ लिया, ऐसे जो है सौ सौ, सौ सौ मतलब हज़ार करोड़, एक लाख करोड़ का लोन इनको बांटना है, एक लाख करोड़ का लोन। आप सोचो एक लाख करोड़ का लोन बांटने के लिए ये क्या करेंगे, आप समझ रहे हो। और एक करोड़ का लोन रिटेल, रिटेल के लिए, मतलब मेरे और आपके लिए एक करोड़ का लोन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। बेसिकली कितना का लोन, लोन होता है, पाँच लाख, बीस लाख, तीस लाख ऐसे होता है, मैक्सिमम पचास लाख ऐसा होता है, ठीक है। खैर ये चीज़ मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। इसी वजह से जो है कॉर्पोरेट के तरफ, कॉर्पोरेट की तरफ काम करना बहुत आसान होता है।
एंड रिटेल की तरफ काम करना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पे जो भी है कंपनी कोशिश कर रही है कि यहाँ पे रिटेल के पास जाया जाए और उसके साथ जो है यहाँ पे स्केलिंग अप बिजनेस ऑपरेशंस यहाँ पे देख सकते हो, bank scale up digital cash management solution, trade forex, wealth management, FASTag, toll acquiring business, credit cards, also introduce new variants of current accounts. तो यहाँ पे कंपनी ये सब काम कर रही है। और इसके साथ लाइबिलिटी साइड आप यहाँ पे रीड कर सकते हो और वही सब कुछ लिखा हुआ है, बोरिंग जो है वो कितना है और उसके साथ जो है Uh, कहाँ पे funded largely by high yield infra bonds based on high CASA ratio, मतलब uh, कासा मतलब क्या होता है, current account saving account ratio went nine percent, ये सब वो सब लिखा हुआ है तो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। और इसके साथ ही अगर मैं एसेट साइड की बात करूँ तो यहाँ पे भी देख सकते हो कंपनी का जो है रिटेल एंड कमर्शियल लोन्स में thirty five percent of total funded assets और at present they stand seventy two percent, ठीक है। और ये मतलब 35% जो है दिसंबर 18 की बात हो रही है, बहुत पहले की बात हो रही है, अभी जो है अराउंड 72% है। उसके साथ यहाँ पे देख सकते हो company has brought down infrastructure loan from twenty two thousand seven hundred crore to six to six thousand eight hundred ninety one crore, ठीक है। ये अगेन डेटा कंपैरिजन है, ठीक है। और प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो net interest margin have improve from three percent to eight percent, मतलब ये सब कंपैरिजन बताया जा रहा है कि पहले कितना था अभी कितना है, पहले ये तीन परसेंट था अभी छः परसेंट है, मैंने सॉरी आठ परसेंट कह दिया होगा गलती से, ये छः परसेंट है। एसेट क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे ग्रॉस एनपीए जो है वो कितना है, पहले कितना था, पहले फोर पॉइंट वन फाइव था, अभी थ्री पॉइंट सेवन ज़ीरो हुआ है। और अगर आप और लेटेस्ट देखोगे, ये तो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू का है, जैसे मैंने आपको लेटेस्ट बताया था, आ, मतलब जो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री का था आई थिंक, वो है टू पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास, और भी कम हो चुका है। जो नेट एनपीए है वो यहाँ पे वन पॉइंट फाइव थ्री परसेंट है, पहले ये वन पॉइंट एट सिक्स परसेंट था, उसके बाद five one point five three percent हुआ, उसके बाद अभी ये अराउंड एक परसेंट के आसपास है। तो ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है, तो और भी चीज़ें आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। बेसिकली बताने के लिए कुछ खास है नहीं, नॉर्मल बैंक जो काम करती है ये बैंक भी वैसा ही वैस, वही सब काम करती है बस। फंडामेंटल्स पे आते हैं। सबसे पहले तो यार यहाँ पे <clears throat> सॉरी यहाँ पे सबसे पहले मैंने शायद यहाँ पे लगाया हुआ नहीं है, इसका प्राइस टू बुक जो है वो अराउंड दो रुपये के आसपास है, दो रुपये कह रहा हूँ सॉरी टू पॉइंट शायद आप देख लेना एक बार टू पॉइंट फाइव के आसपास है आई थिंक, तो मुझे थोड़ा नॉर्मल सा ही लगता है, ज़्यादा ओवर वैल्यू टाइप का नहीं है। पी भी देखोगे तो पी भी ठीक ही है, मतलब अगेन ज़्यादा ओवर वैल्यूड मुझे नहीं लग रहा है। और उसके साथ ही चलते हैं क्वार्टर्स पे, खैर ओवर वैल्यूड वाली बात अलग है, क्वार्टर्स पे चलते हैं। इसका जो जून 22 का रिजल्ट था वो कैसा था वो देखते हैं। तो रेवेन्यू देख सकते हो 4900, मतलब अराउंड 5000 से 6800 तक पहुंच चुकी है, अच्छा जंप है। उसके साथ अगर आप यहाँ पे देखोगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स या नेट प्रॉफिट जो देखना है, फोर एटी फाइव से सेवन थर्टी टू पहुँच चुकी है, तो यहाँ पे भी एक बहुत अच्छा जंप है।
और उसके साथ यहाँ पे एक सेकंड, उसके साथ यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस में अगर आप देखोगे ओवरऑल क्वार्टर्स काफ़ी अच्छे रहे। प्रॉफिट एंड लॉस में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो आठ हज़ार पाँच सौ, फिर नौ हज़ार, बारह, सोलह, फिर पंद्रह हुआ, ये कोरोना का टाइम था, फिर सत्रह, बाईस, चौबीस। तो हाँ आ, आ, मतलब कॉन्स्टेंटली इंक्रीज हुए जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। 2017 से अभी तक लगभग तीन गुना हो चुका है रेवेन्यू और कंसिस्टेंट ग्रोथ है। ऐसा मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं है कि यार बहुत जल्दी जल्दी इंक्रीज हो रहा है, लेकिन एट द सेम टाइम बहुत धीरे भी मैं नहीं कहूँगा इसको। और नीचे चलते हैं एक सेकेंड जरा सा, ओके। उसके साथ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप यहाँ पे देख सकते हो, नेट प्रॉफिट आप देख सकते हो, पहले ये थोड़ा पॉजिटिव था, फिर थोड़ा नेगेटिव हो गया, थोड़ा नहीं काफ़ी नेगेटिव हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो है फोर हंड्रेड एटी थ्री आया, फिर यहाँ पे कोरोना का टाइम था तो वन थर्टी टू हो गया, शायद ये कोरोना का ही टाइम था। ओके सो ये कोरोना का टाइम नहीं था, ये मार्च ट्वेंटी टू है जो कि कोरोना पार हो चुका था। तो ये दो हज़ार बीस है, ये इक्कीस है, ये बाईस है, ये तेईस है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट काफ़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे पहले जो है कंपनी हज़ार करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट करती थी, फिर माइनस दो हज़ार करोड़ तीन हज़ार करोड़ के आसपास का लॉस होने लगा। उसके बाद क्या हुआ, पाँच सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट, फिर सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री मतलब दो हज़ार तेईस में अराउंड पच्चीस सौ करोड़ के आसपास, उसके बाद यहाँ पे सत्ताईस सौ करोड़ के आसपास। तो मुझे नेट प्रॉफिट कुछ खास अच्छा नहीं लगा, बहुत उथल पुथल से मुझे लग रही है। और उसके साथ ही अगर आप यहाँ पे कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखोगे बीस परसेंट ओके अच्छा है, मतलब ठीक है, थोड़ा सा ठीक से थोड़ा ऊपर, और बारह percent not good, thirty seven percent very good. अब यहाँ पे वही चीज़ है आ, कि अच्छा ग्रोथ है, मैं ऐसे ऐसा भी नहीं कह सकता कि यार आ, नहीं ग्रोथ नहीं है या बहुत कम है, ऐसा नहीं है। गुड ग्रोथ, अच्छा ग्रोथ है और कंपनी के हिसाब से भी अच्छा है अगर ये मेंटेन करती है तो, क्योंकि यहाँ पे तीन साल में बारह परसेंट ये नंबर मुझे बहुत कम लग रहा है। Twenty percent is perfectly fine, thirty seven percent तो बहुत अच्छा है। खैर फिर प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करें तो यहाँ पे twenty three percent okay, forty two percent अच्छा है और टी टी एम में वन ट्वेंटी वन परसेंट ये भी काफ़ी अच्छा है। बट देखो नंबर्स तो ठीक है, मतलब यहाँ से अगर आप देखोगे अच्छे नंबर्स हैं, बट यहाँ पे मुझे ओवरऑल ये बहुत डिस्टर्बिंग लगा, ऊपर नीचे लगा प्रॉफिट ग्रोथ, तो मुझे ऐसे ये नंबर वाइज पसंद नहीं आया। आर ओ ई की बात करें तो यहाँ पे आर ओ ई मुझे बहुत ही कम लगा है, बहुत ही कम, क्योंकि पाँच साल का माइनस टू परसेंट है और ऑब्वियसली लॉस भी है इधर। उसके साथ तीन साल का पाँच परसेंट है, बहुत ही कम है पाँच परसेंट। लास्ट ईयर का ग्यारह परसेंट, ये फिर भी मैं कह लूँगा यार ठीक है यार चलो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब हो जा, हो जाएगा, काम चला लेंगे, ये वाली बात है। But eleven percent is also not too good, मतलब ये अच्छा नहीं है। इससे बड़े बड़े कम बैंक्स में और अच्छा आर ओ ई है, लेकिन जो भी है मुझे आर ओ ई ओवरऑल, मैं कंपेयर भी नहीं कर रहा दूसरे से, बट हाँ ओवरऑल मुझे पसंद नहीं आया। आर ओ ई मुझे काफ़ी कम लगा और मैंने कहा हुआ है कि अगर आर ओ ई कम है तो ये जो है कहाँ प्रॉब्लम करती है, सेल्स में प्रॉब्लम करती है। अगर आर ओ ई ज़्यादा है तो सेल्स ग्रोथ में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर ग्रोथ ज़्यादा है, आर ओ ई कम है, इसका मतलब वो ग्रोथ सस्टेन नहीं करने वाला है और वो ग्रोथ धीरे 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 नीचे आ जाएगा और उसके बाद जो है ग्रोथ करने में प्रॉब्लम आएगा अगर आरओई नहीं आएगा तो। तो जितना ज़्यादा ग्रोथ ज़रूरी है तो ग्रोथ आने के साथ आपको आरओई आना भी ज़रूरी है। तो इस 11 परसेंट के आरओई पे ये 37 परसेंट का ग्रोथ नहीं हो सकता है। और ये जो है इनइक्वेशन जो भी कह सकते हो नॉट इक्वल टू वाला जो सीन है वो मुझे अच्छा नहीं लगा। और आगे बढ़ते हैं, बैलेंस शीट के ऊपर चलते हैं। रिजर्व्स आप देख सकते हो उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास के रिजर्व्स हैं। बोरिंग्स आप देख सकते हो दो लाख करोड़ के आसपास की बोरिंग्स है। अगर आपको बोरिंग्स देख करके दिल घबरा रहा है, इसका मतलब आपको ये जानने की ज़रूरत है कि बैंक्स में इतनी बोरिंग होती है, कोई बड़ी बात नहीं है। बैंक तो बोरिंग के ऊपर ही चलेगी ना, किसी से लोन उठाएगी किसी को लोन देगी, मतलब ऐसे ही चलता है। तो इसीलिए बोरिंग्स में कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको ऐसा नहीं सोचना यार दो लाख करोड़ की बोरिंग्स तो ये ये वो नहीं है, बैंक्स में अलग सीन होता है बोरिंग्स का। सी डब्ल्यू I P आप यहाँ पे देख सकते हो दो दो सौ उन्नीस का सी डब्ल्यू I P है, ठीक है। उसके साथ यहाँ पे अगर आप इन्वेस्टर्स में जाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो प्रमोटर होल्डिंग 39.93, लगभग 40 परसेंट का प्रमोटर होल्डिंग है। ठीक है, ज़्यादा भी नहीं है यार, कम लग रहा है तो मुझे थोड़ा सा। खैर एफ I I बीस percent very good, D I सात परसेंट ठीक है, और गवर्नमेंट चार परसेंट ठीक है, पब्लिक ट्वेंटी सेवन परसेंट। अब इसमें देखना है कि रिटेल इन्वेस्टर कितने हैं, तो देखोगे अगर ओके सो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट पूरा का पूरा, मतलब लगभग सत्ताईस परसेंट यहाँ पे पब्लिक है। मुझे ये थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है पब्लिक, मतलब public in the sense retail investor. तो रिटेल इन्वेस्टर का शेयर होल्डिंग मुझे ज़्यादा लग रहा है। मैं कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर जितने कम उतना अच्छा, यहाँ पे मुझे ज़्यादा लग रहा है थोड़ा सा। तो ओवरऑल ऐसा मैं नहीं कहूँगा शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा नहीं है, अच्छा है, बट मुझे मतलब बहुत ही एवरेज लगा, ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। तो यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत एवरेज लगा, बैलेंस शीट तो खैर कोई है ही नहीं है। और प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो यहाँ पे मुझे पहला नेट प्रॉफिट थोड़ा सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे लगा, दूसरा आरओई मुझे बहुत कम लगा। यही तो मुझे बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स लगी इसमें। और अगर ऐसा रहा तो मुझे नहीं लगता, मुझे डाउट है कि इसमें जो है ग्रोथ आएगा अच्छे से, वो चीज़ है। और ऐसे भी बड़ी कंपनी है तो मुझे उस हिसाब से भी नहीं सोचना चाहिए कि इसमें जो है थर्टी सेवन फोर्टी परसेंट के आसपास ग्रोथ आएगा, ऐसा नहीं होता है। इतनी बड़ी कंपनी में, इतनी बड़ी भी नहीं, यहाँ सिक्सटी थाउजेंड करोड़ के आसपास की कंपनी है, सिक्सटी या सिक्सटी टू, हाँ सिक्सटी टू थाउजेंड करोड़ के आसपास की कंपनी है। इसमें अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट ट्वेंटी परसेंट के अगर सेल्स ग्रोथ आ रहा है अच्छा है, बट मुझे उसका भी डाउट है कि उतना भी आने में प्रॉब्लम आएगा अगर ऐसा आर रहा तो या इससे कम हुआ तो। और टेक्निकल्स के बारे में बात करते हैं, एक सेकंड इसे मैं ब्लॉक कर देता हूँ। और ठीक है, तो फंडामेंटल्स हो गए और टेक्निकल्स के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑलरेडी ये काफ़ी बढ़ चुका है और इसलिए मैंने कहा था प्योरली ये प्राइस इन लग रहा है मुझे, ठीक है, ज़्यादा ओवर वैल्यूड भी एट द सेम टाइम नहीं लग रहा है, ज़्यादा ओवर वैल्यूड भी नहीं है प्राइस टू बुक के हिसाब से, बट हाँ फिर भी मुझे लग रहा है कि ये बहुत ऊपर है, ठीक है। टेक्निकली भी अगर आप देखोगे तो ये बहुत ऊपर है और ऑल टाइम हाई पे ही है ऑब्वियसली, तो कुछ बोलना यहाँ पे तो मुझे सही नहीं लगता है कुछ बोलना। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो आ, क्या करना चाहिए, आप पूछोगे यार क्या करना चाहिए, मैं बोलूँगा यार मैं तो मैं रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। हाँ, इस वीडियो में मैंने बताया नहीं कि इस वीडियो में कोई भी रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, किसी भी तरह का स्टॉक रिकमेंडेशन, कॉल टिप कुछ नहीं है। आपको जो करना है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछो, देखो, समझो, एनालाइज करो, फिर कुछ भी करना है करो, किसी के बात पे मत करो। दूसरी बात, अगर आप मुझसे पूछोगे, मेरा व्यू पॉइंट पूछोगे, अगर मुझे जाना होगा इसमें, मैं अभी प्योरली वेट करूँगा, इतने ऊपर तो मैं कुछ नहीं सोचने वाला, इसे वेट करूँगा, थोड़ा करेक्ट होने दूंगा, थोड़ा टाइम लूँगा, उसके बाद ही कुछ सोचूंगा बस। बाकी यार इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। अगर वीडियो अच्छा लगा तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब ये सब तो ज़रूरी है। एंड इसके साथ आप कमेंट भी करके बता सकते हो यार कि मुझे इसमें ये डाउट है, सॉल्व करके बताओ, <laughs> मतलब सॉल्व करो, वीडियो बनाओ, तो यार मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। और एंड करते हैं इसके साथ इस वीडियो को। Bye bye and thanks for watching.